हेलो एवरीवन, इस वीडियो में सॉल्व करेंगे class seven chapter two fractions and decimals की EXERCISE 2.4 का question number first. Question number first का ए पार्ट लिखा हुआ है 12 को डिवाइड करना है थ्री बाई फोर से। तो डिवीजन के क्वेश्चंस कैसे करेंगे, अब तक हमने देख लिया एडिशन कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन के क्वेश्चंस कैसे करेंगे। तो जैसे लिखा हमारा 12 डिवाइड बाय थ्री बाई फोर, तो हमें देखो डिवाइड को तो बना देना है मल्टीप्लाई, ठीक है, और जो डिवाइड के बाद सिंबल था, जो भी नंबर था उसका कर देंगे हम रेसिप्रोकल। मींस अगर थ्री बाई फोर है तो वो हो जाएगा फोर बाई थ्री। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, जो डिवाइड को चेंज कर देंगे मल्टीप्लाई में, और जो भी उसके बाद फ्रैक्शन है, जो भी नंबर दे रखा होगा, जैसे इसमें थ्री बाई फोर दे रखा था तो उसका कर देंगे रेसिप्रोकल। मीन्स जो न्यूमरेटर में है वो डिनोमिनेटर में हो जाएगा और जो डिनोमिनेटर में है वो न्यूमरेटर में हो जाएगा, और उसके बाद सॉल्व कर देंगे जैसे अब तक सॉल्व करते आए हैं मल्टीप्लिकेशन को। कैसे सॉल्व करेंगे, हम करते हैं न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई, और उससे पहले हम उसको कैंसिल आउट भी कर लेते हैं ना, जितना पॉसिबल हो कैंसिल आउट करने के लिए। तो आप या तो इसको पहले कैंसिल आउट कर लो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। कैसे कैंसिल आउट करते हैं, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर से जो सेम नंबर से मल्टीप्लाई हो रहे हो, है ना, तो ये हो जाएगा four into four divide by one into one. Four into four is sixteen and one into one is one. Denominator में वन लिखने नहीं, लिखते नहीं है तो ये बन जाएगा हमारा सिक्सटीन। तो फर्स्ट का कितना आंसर हो गया सिक्सटीन। आप इसको और भी मेथड से कर सकते थे, कैसे, जैसे हमारा आया था twelve into four by three, तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट डिवाइड बाई थ्री। अब इसके बाद आप कैंसिल आउट कर सकते थे, ठीक है। तो कोई भी स्टार्टिंग में या तो पहले कैंसिल आउट कर लो तो ज़्यादा जो मल्टीप्लिकेशन है वो थोड़ी इजी पड़ जाती है, है ना, अदरवाइज दोनों मेथड सही है। लेकिन जो स्टार्टिंग में था हमारा क्या था स्टार्टिंग में कि मल्टीप्लाई में चेंज करो, रेसिप्रोकल करो, उतना सेम रहेगा, ठीक है, वो हमें करना ही है। इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में क्या दे रखा है हमारा, सेकंड पार्ट में लिखा हुआ है फोर्टीन को डिवाइड करना है फाइव बाई सिक्स से, तो फोर्टीन को डिवाइड करना है फाइव बाई सिक्स से, तो सेम मेथड यूज करेंगे। पहले फोर्टीन डिवाइड को लिखा मल्टीप्लाई और फाइव बाई सिक्स का रेसिप्रोकल सिक्स बाई फाइव। इसके बाद क्या ये कैंसिल आउट हो रहा है, तो ये बन गया fourteen upon one into six upon five. अगर कैंसिल आउट हो रहा है तो कैंसिल आउट करेंगे, अदरवाइज सेम रखेंगे, ये कैंसिल आउट नहीं हो रहा तो ये हो जाएगा fourteen into six divide by one into five. Fourteen six जा एट्टी फोर divide by five. अब देखिए इसमें न्यूमरेटर बड़ा है, डिनोमिनेटर छोटा है, तो उस केस में हम क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट करेंगे मिक्स्ड में। तो फाइव वन ज़ा फाइव, थ्री is remainder, next digit four, five six ज़ा thirty, remainder is four, therefore it will become sixteen four upon five, sixteen four upon five. तो इम्प्रॉपर को कन्वर्ट किया मिक्स्ड में तो आंसर आया हमारा सिक्सटीन फोर अपॉन फाइव। तो सेकंड पार्ट सॉल्व हो गया। सिमिलरली हम बाकी पार्ट सॉल्व करते हैं। जैसे इसमें लिखा हुआ थर्ड पार्ट में हमारा कि हमको एट को डिवाइड करना है किससे, सेवन अपॉन थ्री से। तो कैसे करेंगे, eight multiply by three upon seven, है ना, रेसिप्रोकल कर लिया सेकंड डिजिट का। जैसे ही डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो जो डिवाइड के बाद जो भी हमारा नंबर दे रखा होगा उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। After that it will become eight three ज़ा twenty four divide by one into seven, तो twenty four divide by seven. Now twenty four जो न्यूमरेटर है वो हमारा लार्जर है डिनोमिनेटर से, therefore we will convert it into the mixed fraction. Seven three ज़ा twenty one, remainder is three, therefore it will become three three by seven. हम अगर हमारा न्यूमरेटर बड़ा होता है तो न्यूमरेटर को डिवाइड करते हैं डिनोमिनेटर से, उसके बाद मिक्स्ड में कन्वर्ट का हो जाता है, कर देते हैं। नेक्स्ट देखा फोर को डिवाइड करना है एट बाई थ्री से। फोर्थ पार्ट, फोर को डिवाइड करेंगे एट बाई थ्री से, तो four multiply reciprocal of eight by three will become three by eight. After that calculation करेंगे, देखो इसमें तो डिवाइड हो रहा है, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight, therefore now it will become numerator में क्या रहा हमारा वन इंटू थ्री एंड डिनोमिनेटर में क्या रहा one into two, it will become three by two. Now three is greater than two means numerator is, uh, bigger than the denominator, therefore we will convert it into the mixed fraction. 2 ones are 2, it will become 1 1 by 2, 1 1 by 2. After that next part fifth and sixth. In fifth part हमें डिवाइड करना है थ्री को टू वन बाई थ्री से। अभी देखिए अब तक हम प्रॉपर या इम्प्रॉपर था उसको डिवाइड कर, उससे डिवाइड कर रहे थे, लेकिन इस बार भी डिवाइड करना है मिक्स्ड फ्रैक्शन से। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन से कैसे डिवाइड होगा, सेम पहले मिक्स्ड को कन्वर्ट कीजिए किसमें, इम्प्रॉपर में, है ना। तो it will become two three ज़ा सिक्स प्लस न्यूमरेटर सेवन डिवाइड बाय थ्री, तो कितना हो गया seven upon three. Therefore we will write three divide by seven upon three.
अब इसके बाद तो हमने सॉल्व किया, अभी तक फोर पार्ट सॉल्व कर चुके हैं। कैसे करेंगे, थ्री को मल्टीप्लाई किससे, रेसिप्रोकल से उसके। अब रेसिप्रोकल बना दिया, उसके बाद आगे का कैलकुलेशन कैंसिल आउट नहीं हो रहा। देखो थ्री से थ्री कैंसिल आउट नहीं कर देना, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को आपस में कैंसिल आउट करते हैं ना, न्यूमरेटर न्यूमरेटर नहीं तो मल्टीप्लाई हो जाएगी। कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई होके, three into three one into seven, it will become nine upon seven. और नाइन अपॉन सेवन न्यूमरेटर बड़ा है हमारा, तो किसमें कन्वर्ट करेंगे, मिक्स्ड में इम्प्रॉपर को। सेवन वन ज़ा seven, remainder is two, it will become one two by seven, it will become one two by seven. Fifth part, fifth part में लिखा हुआ है फाइव को डिवाइड करना है थ्री फोर बाई सेवन से, it is same as, sorry sixth part में है ना, सिक्स्थ पार्ट में क्या लिखा हुआ है, फाइव को डिवाइड करना है थ्री फोर बाई सेवन से, it is same as fifth, जैसे हमने फिफ्थ किया था सेम हमारा सिक्स्थ पार्ट है। तो फाइव को डिवाइड करना है थ्री फोर बाई सेवन से, तो कैसे करेंगे, पहले थ्री फोर बाई सेवन को कन्वर्ट करेंगे, मिक्स्ड को कन्वर्ट करेंगे इम्प्रॉपर में, it will become seven three ज़ा twenty one plus numerator divide by denominator, तो twenty one plus four divide by seven, twenty five by seven, it will become five divide by twenty five by seven. इसके बाद हमने कैसे सॉल्व किया था, जैसे फर्स्ट फोर पार्ट सॉल्व किए थे, डिवाइड का साइन हो जाएगा मल्टीप्लाई में एंड रेसिप्रोकल बन जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सेवन का seven by twenty five. After that calculation cancel out हो रहा है, हो रहा है फाइव वन ज़ा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इट विल बिकम कितना हो जाएगा, न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई एंड डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई सेवन अपॉन फाइव। इसमें भी जो हमारा न्यूमरेटर है वो बड़ा है, न्यूमरेटर सेवन है, डिनोमिनेटर फाइव है, तो ये हमारा कैसा फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर। इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, मिक्स्ड में, तो फाइव वन ज़ा five, two one two upon five, it will become one two by five. ठीक है, इसमें टोटल सिक्स पार्ट्स दे रखे थे हमारे फर्स्ट क्वेश्चन में। So thank you.